ठीक है, चलो will start. Pay attention सबको, गुड मॉर्निंग। COMPANIES ACT 2013 we have started. Okay, कुछ क्वेश्चंस पूछता हूँ, रिवीजन करेंगे and then will go ahead. Okay, second please straight बसा। सबसे पहले सेक्शन uh, से शुरू करेंगे अपन। Tell me one thing, definition of company का सेक्शन नंबर जल्दी। 2 क्लॉज 20, उसके बाद ओपीसी 2 क्लॉज 60, प्राइवेट 68 और पब्लिक 2 क्लॉज 71। कल अपने इतना ही किया था, ठीक है। मैं उसमें आपको कुछ क्वेश्चन पूछता हूँ। मुझे बताएंगे ओपीसी इनकॉर्पोरेट करने के लिए कुछ कंडीशन है क्या इंडिया में? क्या कंडीशन था? काय नाही, काय नाही, झोपलेस काय काल? अरे काय असून ना उपयोग नाही काय। तो सबसे पहले you have to be a Indian citizen and Indian resident. Indian citizen तो सब लोग रहेंगे because you have 1 year only, but Indian resident करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? 120 days in the immediately preceding financial year. अपने पास दो रहते हैं ईयर, कौन से वाले? एक कैलेंडर ईयर और एक कौन सा year? Financial year. What is calendar year? Jan to December, simple. Financial first of April to thirty first of March. उन लोगों ने वहां पे प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर बोला, ये एक बात हो गया, ठीक है। और एक और रिवीजन करते हैं अपन थोड़ा फर्क, पूरा रिवीजन लूंगा, उसके बाद if I am comfortable तुमको आता है फिर अपन आगे जाएंगे। कल अपन ने ये भी किया था, सेक्शन 2 क्लॉज 68 किया था, और ये क्या था? प्राइवेट कंपनी था, ठीक है। कुछ उसके बारे में ये करते हैं जी, बताएंगे प्राइवेट कंपनी खोलने के लिए मिनिमम कितने जन चाहिए? आपने कल लिखा था मिनिमम 2 और मैक्सिमम कितना लिखा था सर? मैक्सिमम 200 था। अगर 201 आपके कंपनी में आते हैं बाय एनी चांस, वो ऑटोमेटिकली किसमें कन्वर्ट होगा? वो ऑटोमेटिकली पब्लिक कंपनी में जाएगा, ठीक है। वो कुछ गरज नहीं आपको अप्लाई करने के लिए, वो आपको कन्वर्ट करेंगे किसमें? पब्लिक कंपनी में। तो आपको अगर पब्लिक कंपनी में आप कन्वर्ट हो गए तो आपको ऑटोमेटिकली 2 क्लॉज 71 लग जाएगा। एक सेकेंड, प्राइवेट कंपनी के शेयर इश्यू कर सकता है क्या? शेयर इश्यू कर सकता है क्या? The answer is yes. बहुत जनों को ऐसा लगता है कि प्राइवेट कंपनी शेयर इश्यू कर नहीं सकता, भाई वो कर सकता है, बट किसको करेगा? सिर्फ सिर्फ मेंबर्स को ही करेगा वो। ये एक बात हो गया, ठीक है। और एक बात, प्राइवेट कंपनी, सोच समझ के आंसर दो, प्राइवेट कंपनी में मिनिमम डायरेक्टर्स कितने? 2 डायरेक्टर्स। ये कौन, ये किसका पॉइंट था? मेंबर्स का पॉइंट था। डायरेक्टर कितने रहते हैं प्राइवेट कंपनी में? सर मिनिमम 2 ही रहते, ठीक है। अ, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था, इसके काउंटिंग में, किसके काउंटिंग में? वो 200 के काउंटिंग में कुछ लोगों को अपने को एक्सक्लूड करना था। कौन लोग थे वो? एक तो एम्प्लॉयमेंट वाले थे और सेकंड जो पहले एम्प्लॉयमेंट में थे और मेंबर भी थे, बट आगे जाके क्या हो गया सर? क्या सीज हुआ? एम्प्लॉयमेंट सीज हो गया, but they have continue to be the member, मतलब अभी भी शेयर है। इन लोगों को भी क्या किया जाएगा सर? एक्सक्लूड किया जाएगा। कौन से काउंटिंग में? 200 के काउंटिंग में। कल तुमने छोटा सा एक क्वेश्चन भी किया था जहां पे आपको गिनना था, 190 था, फिर 15 एंड ऑल that. उसमें और एक था कपल्स का भी था उसमें, तो आपने एक और एक पॉइंट लिखा था, joint share holder will be counted as 1।
तो काउंटिंग के समय जॉइंट को एक दो नहीं गिनेंगे, एक ही गिनेंगे आप उसको, सिंपल था। वो पांच कपल्स था कल, उन लोगों ने कल दस गिना था, तो आपने अपने काउंटिंग में उसको पांच गिना, सिंपल। अच्छा, प्राइवेट कंपनी उसके एंड में क्या लगाएगा? PVT dot L T D, simple, ठीक है। ये एक हो गया आपका प्राइवेट कंपनी का। सेकंड अपन ने इसने साइड में क्या किया था, टू क्लॉज सेवेंटी वन, और ये क्या था बताएंगे? पब्लिक। बहुत सिंपल है, इसका डेफिनेशन बहुत ही ईजी है। क्या any company other than private company is a public company. Minimum कितने जन चाहिए? सेवन। मिनिमम कितने जन पाहिजेत? सात पाहिजेत। मैक्सिमम अनलिमिटेड, इसमें कुछ ये नहीं है, ठीक है। अच्छा, और एक बात, पब्लिक लिमिटेड उसके एंड में क्या लगाएगा? एल टी डी लगाएगा। पब्लिक कंपनी जा सकता है पब्लिक के पास, तो ऑब्वियसली यस, नाम में ही उसका क्या है, पब्लिक है, ठीक है। अच्छा, अ, मुझे और एक चीज बताएंगे, कल देखते हैं, अ, अगर आपके फ्रेंड को प्राइवेट कंपनी निकालना है तो मिनिमम कितना कैपिटल चाहिए? तो ये तो आपने कल डिस्कस नहीं किया, मिनिमम कैपिटल कितना चाहिए। The point is there is no minimum capital requirement. पहले क्या था, पहले ऑफिस, तो पहले यहाँ पे मिनिमम पेड अप कैपिटल क्या था, रिक्वायरमेंट था। अभी क्या हो गया, अभी वो नहीं है। समझ में आ रहा है आपको? तो अभी आप कौन से किसी भी कैपिटल से क्या कर सकते हो, आपका कंपनी इनकॉर्पोरेट कर सकते हो, ठीक है। ये सब कुछ होने के बाद फिर अपन वो किस पे गए, ओपीसी पे गए। सेक्शन क्या था, two clause sixty two. OPC full form, एक सिंपल क्वेश्चन पहले पूछता हूँ, OPC is a type of dash company. Very good, it is a type of private company. But sir अगर वो प्राइवेट कंपनी है तो फिर तुमने अभी कैसे क्या ऊपर वो मिनिमम वन और क्या हो मैक्सिमम दो सौ, यहाँ पे थोड़ी अप्लाई होगा, वो अप्लाई होता नहीं, वो उसका एक्सेप्शन है। बट वो कौन से फॉर्म में गिरता है, वो प्राइवेट के ही फॉर्म में गिरता है वो। अच्छा, और एक बात जो तुमने मुझे आते समय आंसर दिया कि कितने दिन का क्राइटेरिया यहाँ पे, एक सौ बीस दिन का यहाँ पे क्राइटेरिया है, वो भी किसके लिए, रेसिडेंट के लिए, सिटीजन के लिए नहीं है। सिटीजन तो who is born in India. अच्छा, और एक बात मैंने आपको और एक बताया था, अगर आपको इंडिया में ओपीसी निकालना है तो आप कितना निकाल सकते हो, एक, आपको एक बंदे को भी अपॉइंट करना पड़ता है नॉमिनी, वो भी नॉमिनी एक ही कंपनी में क्या बन सकता है, नॉमिनी बन सकता है। तो कल आपने एक छोटा सा केस लिया था कि जहां पे एक बंदे ने क्या किया था, ओपीसी इनकॉर्पोरेट किया था और वही बंदा जाके वहां पे क्या हुआ था, नॉमिनी। चलेगा? हाँ सर चलेगा, वो कंडीशन फुलफिल कर रहा है उसमें, ट्राई कर लो। अच्छा, ओपीसी कौन सा एक्टिविटी कर नहीं सकता?
Bank not bank.
NBFC activity. NBFC activity कल अपन ने पॉइंट सीखा था कि वो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कर नहीं सकता, इन्वेस्टमेंट वाले कर नहीं सकता, ठीक है। और एक बात, let us से तुम्हारे क्लाइंट हैं, एक मिनट कुठे गेले ते, ध्यान दो, हाँ एक मिनट, ते तिथं नहीं है, लक्ष द्या। तुम्हारे क्लाइंट को ये करना था, क्या करना था? कन्वर्ट करना था। तो तुम्हारे क्लाइंट ने पहले क्या निकाला? ओपीसी। उनका धंधा बहुत बढ़ गया, बढ़ते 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 साल के लेटर से चौबीस चौबीस के दिसंबर में उसको ऐसे लगा यार चल अभी अभी अपने को कन्वर्ट करना है, धंधा बढ़ गया अपना, तो वो कौन से इसमें कन्वर्ट कर सकता है? हाँ, अभी आपका आंसर आएगा किसमें कर नहीं सकता। सेक्शन 8 में उसको अलाउड नहीं है करने के लिए, because उसका पूरा एसेंस ही अलग है जो करेंगे अपन आज। सेक्शन 8 को क्या बोला जाता है? Non for profit charitable trust, जिसके लिए आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से जाके लाइसेंस अप्लाई करना पड़ता है। ये तो आप शॉर्टकट मार रहे थे यहाँ पे क्या कि नहीं मैं पहले ये निकालता हूँ और फिर जाके क्या निकालता हूँ सेक्शन 8, वो आपको मना ही करेंगे वहां पे। इसका पूरा मोटिव ही अलग है, उसका एक ही मकसद है क्या? प्रॉफिट। यहाँ पे नॉन फॉर प्रॉफिट है, कैसे मैच होगा फिर? आपको अलाउ नहीं करेंगे वो। अच्छा और एक बात सुनो, वन पर्सन कंपनी अगर आपने लेटर से एक ए बी सी ओपीसी निकाल दूंगा, ठीक है, ये एक आपका एक है, आपने एक बंदे को क्या किया, अपॉइंट किया है, और जिस बंदे ने ये ओबीसी एबीसी निकाला है वही मर गया, वही मर गया। अभी क्या हो गया सीन? अभी नॉमिनी क्या हो जाएगा? नॉमिनी मेंबर हो जाएगा। अभी उसको वापस क्या करना पड़ेगा? उसको भी नॉमिनी ऐड करना पड़ेगा। समझ में आ रहा है क्या? क्योंकि बाय डिफॉल्ट इसकी वजह से ही वो प्रोविजन है कि अगर वो ओनर जो प्रोप्राइटर वही मर जाता है तो नॉमिनी क्या बन जाएगा वहां पे?
अगर दोनों मर गए मेंबर नॉमिनी
दोनों एकदम नहीं मरेंगे ना एकदम। अगर ऐसा होता भी है, वर्स्ट केस सिनेरियो होता भी है, तो सुनो, तो आर ओ सी आपका कंपनी क्या हो जाएगा? स्ट्राइक कर देगा, स्ट्राइक ऑफ कर देगा। इससे कैसे? रजिस्टर से। हो सकता है ना, गाड़ी में दोनों मर गए, क्वाइट पॉसिबल। ध्यान दो प्लीज, इसमें हमने को और बहुत कुछ करना है, बट सबसे पहले कुछ चीज़ें और करते हैं। चलो आज का सेशन शुरू करते हैं। ऑनलाइन पीपल आपको सबको ध्यान देना है, लक्ष्य दस सेकेंड प्लीज। आपके बुक में आपको लिखना है आज सबसे पहले क्या करने वाले हैं, स्मॉल कंपनी। सबसे पहले क्या कर रहे हैं अपन? Small company, section 2 clause 85, 2 clause 85, 2 clause 85, लक्ष द्या, 2 clause 85, it's a very important section, नया वाला सेक्शन है।
वन पर्सन कंपनी वाले काय नहीं।
लिखा नहीं क्या अपने कल लिखा नहीं है क्या ओपीसी का? हाँ, इसलिए आप ब्लैंक बैठे म्हणून तुम्ही माझ्याकडे बघत बसलेला। अच्छा ठीक है, चलो क्या क्या लिखा ओपीसी में अपन ने? कुछ भी लिखा नहीं है क्या? नथिंग, सिर्फ अपन ने ये लिखा। ठीक है चलो will start, pay attention, pay attention. चलो सबसे फर्स्ट पॉइंट लिखेंगे ओपीसी में। ऑनलाइन पीपल पहले ओपीसी खत्म करते हैं फिर स्मॉल कंपनी में आते हैं, ठीक है। ओपीसी सबसे first point, OPC is a type of private company, starting वहां से करेंगे। OPC is a type of private company, उसको अंडरलाइन करो प्राइवेट कंपनी को। ओपीसी वो आपको एमसीक्यू में भी पूछ सकते हैं वो। OPC is a type of private company, आपको ऑप्शन दिए जाएंगे तो प्राइवेट आपको टिक करना है।
Second, to incorporate, to incorporate an OPC, to incorporate an OPC, to incorporate an OPC, only a natural person, only a natural person, only a natural person who is an Indian citizen, only a natural person who is an Indian citizen, who is an Indian citizen and क्या लिखेंगे, resident in India, resident in India shall be eligible to incorporate OPC, shall be eligible to incorporate OPC. और फिर नीचे ब्रैकेट में लिखेंगे आप कि उसका मतलब क्या है, किसका रेसिडेंट, क्या लिखेंगे, who has stayed in India for not less than 120 days. उसके आगे का लाइन इंपॉर्टेंट है, immediately preceding one financial year. Any person who has stayed in India for a period not less than 120 days, not less than 120 days, आ सकता है एमसीक्यू के लिए, 120 days in the immediately preceding financial year, immediately preceding financial year, 120 दिन के ऊपर आपको अंडरलाइन करना है। अच्छा, और एक बात, ये समझ में आया क्या? ओके, आपका कल मैंने डिस्कस करते करते आपको एक चीज पूछा था, आप भूल गए शायद वो। Sir Indian citizen, Indian resident गया दिमाग में, ये डालने का क्यों पॉइंट है? अरे सब तो नेचुरल पर्सन है ना, वो डालने का क्यों है? अपन थोड़ी आर्टिफिशियल है। तो ये हा शब्द घालायचा अर्थ काय है? हाँ, ये समझ सकते हैं अपन, ये इसको फुलफिल करना पड़ेगा। तो अगर एक बंदा यहाँ पे बॉर्न ही हुआ नहीं है इंडिया में, तो वो निकाल ही नहीं सकता क्या ओपीसी? तो हे समजलं, पण ये पॉइंट नहीं समझा बाबा, कौन सा नेचुरल पर्सन क्यों डाला है, वाई? समझ में क्वेश्चन समझा क्या मेरा? मतलब काही गरज नाही ना टाकायची। तो इसका मतलब ऐसा है, सुनो, पे अटेंशन, समझ में आ रहा है देखो आपको। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल लेट अस से, लक्ष द्या प्लीज, एक कंपनी है, उसका नाम क्या है? ABC limited. Sir ABC limited public company दिख रहा है, वो लिमिटेड है। अभी एबीसी लिमिटेड आपको सबको पता है सेपरेट लीगल एंटिटी है, आर्टिफिशियल पर्सन है ना, हम उसको आर्टिफिशियल पर्सन बोलते हैं कंपनी को। एबीसी लिमिटेड ने क्या निकाला? ओपीसी के इनकॉर्पोरेट किया। ये कर नहीं सकते, ये अलाउड नहीं है। वाई?
सिर्फ नेचुरल पर्सन चलता है। इसलिए वो पॉइंट वहां पर डाला है हम लोगों ने क्या कि सिर्फ और सिर्फ कौन कर सकता है, वो नेचुरल पर्सन ही इनकॉर्पोरेट कर सकता है, कौन कर नहीं सकता, नहीं कर सकता। लक्ष्य दे please. Next, next, every member of the OPC has to appoint nominee, has to appoint a nominee. Every member of the OPC has to appoint a nominee, has to appoint a nominee. Full stop. The nominee, the nominee also has to meet the above criteria. The nominee also, nominee also have to meet the above criteria. वो जो तुमने लिखा 120 दिन का, ha-, have to meet, M double E T, meet the above criteria जो तुमने लिखा है, सेम क्राइटेरिया उसको भी मीट करना पड़ेगा, उसको भी सेम क्राइटेरिया मीट करना है। Next point, OPC can not carry out, complete करो आप sentence, OPC can not carry out, ठीक है ना, यहाँ पे क्या है, NBFC, non banking financial investment activities, NBFC मत लिखो, non banking financial investment activities, आराम से लिखेंगे, आपको एमसीक्यू को पूछ सकते हैं वो। OPC can not carry out non banking financial investment activities, उसके लिए आपको प्राइवेट पब्लिक ही निकालना पड़ेगा। ये हो गया। OPC, next point, OPC can be converted into dash और डैश बट not dash. हाँ, प्राइवेट और public but not section 8। Point wise लिया, पैराग्राफ लियो नका please. OPC can be converted into private और पब्लिक, पॉइंट वाइज लिखिए, एक दो तीन चार पाँच। OPC cannot be, sorry, OPC can be converted into private or public but cannot be converted into section 8 company. ये हो गया आपका लिख के। अच्छा, और एक आपको एक क्वेश्चन पूछता हूं मैं आप, हाँ, cannot be converted into section 8 company, convert नहीं कर सकते अपन उसमें, उसके लिए आपको प्रॉपर अप्रूवल से जाना पड़ेगा सेक्शन 8 के लिए। अच्छा, और एक क्वेश्चन पूछता हूं मैं आपको, सोच समझ के आंसर दो, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन ये है मेरा, can a minor become a shareholder in a company? पहला क्वेश्चन क्या?
तो फायदे के लिए बन सकता
उसके फायदे के लिए बन सकता है। पर कैसे बनेगा रे? कॉन्ट्रैक्ट तो साइन करना पड़ेगा ना, और माइनर तो कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं कर सकता,
गार्डन कर देंगे।
गार्डियन करेंगे, ठीक है। तो आपका आंसर राइट है। A minor can become a shareholder in a company only if fully paid up shares are there. Only if what? बीच में रिसेंटली एक ताज़ा एग्जांपल ऐसा है, नारायण मूर्ति ने क्या किया था इन्फोसिस के, उसके ग्रैंडसन को 300 करोड़ से भी ऊपर शेयर्स क्या किए थे, ट्रांसफर किए थे ग्रैंडसन को, ठीक है। और ऑब्वियसली माइनर है वो, बट पूरा एक और एक रुपया किसने पे किया था, नारायण मूर्ति जी ने। तो as he become the shareholder, yes. एक चीज़ है, माइनर के ऊपर लाइबिलिटी आना नहीं चाहिए। एग्जाम्पल, अगर मुझे माइनर को शेयर ट्रांसफर करना है, 10 रुपये का शेयर है और मैंने 9 रुपये पे किया और 1 रुपये क्या बोला मैंने कंपनी को जाके किससे पैसा लें, नहीं चलेगा, तो फिर वो शेयर होल्डर नहीं बनेगा, बिकॉज उसके ऊपर क्या आएगा, फिर लाइबिलिटी आएगा। माइनर के ऊपर लाइबिलिटी, ए लक्ष्य दे, माइनर के ऊपर लाइबिलिटी आ नहीं सकता। ओके, तो एक बार वापस बोलता हूँ मैं, a minor can become a shareholder only in case of fully paid up share. अगर किसने भरा है तो ये बन सकता है, तो अभी लाइबिलिटी है नहीं ना कुछ उसके ऊपर। ये एक पॉइंट। सेकेंड पॉइंट, और थोड़ा सा हटके है, आपको फाउंडेशन में नहीं था पर फिर भी पूछता हूँ, पार्टनरशिप फर्म पता है क्या? पार्टनरशिप फर्म रहता है, पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर्स होते हैं, ठीक है। सो उसमें एक पॉइंट ऐसा है, a minor can be admitted as partner in what, in partnership firm for benefit. A minor can be admitted as a partner, म्हणजे एका मायनरला आपण पार्टनर म्हणून घेऊ शकतो कुठं, पार्टनरशिप फर्म में, बट किसके लिए, फिर बेनिफिट्स के लिए। ध्यान दो, ये क्यों आपको बता रहा हूं मैं, वो पॉइंट पढ़ो क्या लिखा है, वो दिख रहा है कि आपको माइनर वाला पॉइंट क्या लिखा है उसमें, no minor shall become member और नॉमिनी ऑफ अ और can hold share with what. OPC में ये कुछ चलेगा नहीं भाई, क्या बात कर रहे हैं तुम, बेनिफिट हो कुछ भी हो, जाके घर पे बैठो, कुछ नहीं चलेगा यहाँ पे। मतलब आप हो माइनर, आप बेनिफिट के लिए हो, किसने तुम्हारा नाम पे शेयर किया, कुछ, कुछ नहीं चलेगा। वो क्या बात कर रहे हैं कि no minor is allowed to become a member of what, OPC even for dash. ये पॉइंट लिखो, ये पूछ सकते हैं आपको, write down this point please. Online people have to write down everything please, and try to come offline everybody. Offline यायचं बघा ऑनलाईनपेक्षा सगळ्यांनी। इन द कमिंग डेज आपके और दो सब्जेक्ट भी शुरू होने वाले हैं, टैक्स भी शुरू होगा आपका, आई थिंक कंपल्सरी कॉस्टिंग शुरू किया ना, बनाओ ना, तो अकाउंट कंपल्सरी अकाउंट भी शुरू करेंगे। लॉ तो रहेगा ही एवरीडे।
No minor shall become member even for beneficial interest. आराम से करो, और जितना तुम लिख रहे हो उतना तूने पढ़ा तो भी चलेगा फॉर द इनिशियल डेज। और रट्टा बिल्कुल मत मारो, रट्टा मारो ना का, सब लॉजिक से है वो, ठीक है। तुमने अभी क्या क्या लिखा, आपने नॉमिनी का पॉइंट लिखा, फिर आपने एनबीएफसी का भी पॉइंट लिखा, नॉन एक्टिविटीज़ का, इन्वेस्टमेंट का भी लिखा, उसके बाद कन्वर्जन का भी पॉइंट लिखा ना, वो भी लिखा, ये भी लिखा, कौन सा माइनर वाला पॉइंट भी लिखा, ठीक है। ध्यान दो अभी please. Now please write down what small company. अपने को ओपीसी में और भी लिखना है, तो मुझे थोड़ा सा आगे जाने दो, मैं वापस ओपीसी पे आऊँगा, मैं वापस ओपीसी पे आऊँगा, ठीक है। तो उसमें ऐसे कुछ पॉइंट्स हैं, तब जब आपको आगे के पॉइंट में आपको बताऊँगा तब मैं वापस I come back to what this only, what OPC, ठीक है। अच्छा, आपको एक क्वेश्चन पूछूँगा मैं और एक, ओपीसी में सी प्राइवेट में जब मैंने आपको पूछा प्राइवेट में मिनिमम डायरेक्टर कितने होते हैं, आपका आंसर दो था डायरेक्टर ना। फिर आपके, अ, पब्लिक में कितने मिनिमम डायरेक्टर, तीन कल लिखे थे तुमने। ओपीसी में मिनिमम डायरेक्टर वन और maximum wrong fifteen. That is very odd actually, but that is the law right now. मैंने कल आपको एक पॉइंट लिख के दिया था कि maximum number of directors in any type of company is what. हाँ, तो वो एक it will become very odd situation what, कि ओपीसी मेंबर कितना है एक, और डायरेक्टर कितना अपॉइंट किया इसने पंद्रह, पर वो अभी तक वो अभी तक लूपहोल वैसा ही है, अब तक वो चेंज हुआ नहीं है। So that is one case. So minimum one and maximum how much fifteen can be, भले हाँ ऑब्वियसली अपॉइंट नहीं किया जाएँगे इतने, बट हो सकता है, पॉसिबिलिटी है,
सर डायरेक्टर अपॉइंट करना है।
कर सकते हो आप, आपके ऊपर है। हाँ कंपनी है ना, तो आप कर सकते हो। आपने निकाला है, आपने इसको अपॉइंट किया as what director to manage, very rare, eventually आप ही उसको मैनेज करोगे। अच्छा, now we are coming where small. अभी एक पॉइंट आपको बोलता हूँ मैं, जो आपका मॉड्यूल अभी भी ओल्ड ही है वहाँ पे, ते का मला माहीत नाही अजून। सबसे पहले एक बोलता हूँ कि भाई स्मॉल कंपनी है ना, ये क्या है, मतलब क्या करना है, क्या what is the small company. This was a new type of company in like included in COMPANIES ACT 2013, नया वाला कंपनी था, और ये बहुत बार अमेंड हुआ है, lot of time. Small company का मतलब ये है, ध्यान देंगे सब लोग प्लीज, रट्टा मत मारो, लक्ष्य दिया। स्मॉल कंपनी का मतलब ये है कि मैं आपको अभी एक लिमिट दूँगा, लिमिट, उस लिमिट के अंदर अगर ये बेटर आए तो ये स्मॉल कंपनी है, स्मॉल है ना, बड़ा नहीं है। लिमिट के अगर बाहर गया तो वो स्मॉल कंपनी नहीं है। तो पहले मैं आपको लिमिट एक्सप्लेन करता हूँ, ध्यान देंगे। लिमिट आपके स्क्रीन के सामने है, कितना लिखा है, Paid up capital company should not exceed, ये रॉन्ग है, ये रॉन्ग है, रॉन्ग है, रॉन्ग है, रॉन्ग है, वो आपका वो रॉन्ग है, ये रॉन्ग है, चार सी आर और ये है फोर्टी सी आर। अभी पढ़ेंगे आप। पेड अप कैपिटल जिसका कितने से ज्यादा नहीं होना चाहिए, चार करोड़ से ज्यादा, और यहाँ पे क्या लिखा है और नहीं है, एंड है, मतलब दोनों भी कंडीशन आपके फुलफिल होने चाहिए। और टर्नओवर कितने से ज्यादा नहीं है, चालीस करोड़ से ज्यादा नहीं है। अगर ये क्राइटेरिया आप फुलफिल कर रहे हो तो ही आपका कंपनी किसमें आएगा, स्मॉल कंपनी में। सर चलो आ गया स्मॉल कंपनी में, आगे क्या करना है फिर? अगर आपका क्लाइंट है, आपका क्लाइंट पीछे पड़ा है कि नहीं यार सर ने मुझे स्मॉल कंपनी में आने का है, तो तुमने उसको ये एक्सप्लेन किया कि ऐसा है क्या सिचुएशन तेरा, तो बोलता हाँ है, दोनों में फुलफिल हो रहा है, तो क्या होगा, क्या होना क्या है, हो गया स्मॉल, उसके आगे क्या है? तो ऐसा कुछ है क्या? हाँ है। स्मॉल कंपनी इसलिए उसको स्मॉल बोला जाता है because उसके जो कंप्लायंसेस है वो बहुत कम है as compare to all other company. जोड़े कायदा जितना भी रूल्स रेगुलेशन कंपनी का जो बाकी कंपनी को लगेगा, पब्लिक को, प्राइवेट को, तो वो इसको इतना लगेगा नहीं, because ये कौन सा कंपनी है, स्मॉल। तो अगर आपका नया नया धंधा है, नया नया बिजनेस है, तो आप पहले से ही किसमें जाओगे, इसमें। देखो यहाँ पे एक चीज लिखा है, यहाँ पे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, आपके ऊपर ज्यादा हमको क्या नहीं करना है, रूल्स डालने नहीं है स्टार्टिंग में। हाँ, एक बार आपका धंधा इससे क्रॉस हो गया, किससे, आपका टर्नओवर चालीस करोड़ से क्या हो गया, तो फिर आप स्मॉल नहीं हो, तो फिर आप बड़े हो गए अभी, तो फिर आपको जितने भी रूल्स और रेगुलेशन है वो आपको लगेंगे। सिंपल, समझ में आ रहा है? ये एक चीज लुक अपन लिखेंगे बाद में। और ये जो नंबर्स दिख रहे हैं ना आपको, फिगर्स दिख रहे हैं, ये चार चालीस, अब ये वापस ये करता हूं मैं, इसके पहले कितना था रे, दिख रहा है क्या? इसका मतलब ये दो करोड़ कट करके अभी कितना लिखा मैंने वहां पे, और ये करके कितना लिखा, चालीस। तो it's a good thing और a bad thing? It's a good thing no. तो पहले अगर किसका दो करोड़ ही होता था उसके ऊपर ही वो क्या हो जाता था, लाइक बिग कंपनी। अब ये और क्या कर रहे, लिमिट बना रहे हैं। अच्छा, इसके वो दो के पहले भी बोलता क्या था, दो के पहले पचास लाख था, फिफ्टी से कितना किया उन लोगों ने, दो, दो से कितना किया अभी चार, आगे भी चेंज करेंगे वो। तो उनका ये मानना है कि आजकल जो भी धंधा कर रहे हैं वो आजकल एकदम turnover is going very fast, that is वो क्या कर रहे हैं, वो लिमिट बढ़ा रहे हैं, बिकॉज ये पूरा उनका मकसद ही एक ही है, क्या ये ही है उनका मकसद, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। अच्छा एक है, उसके बाद और एक बात, ये आपको दिख रहा है कैटेगरी पूरा, ये कैटेगरी उनके लाइफ टाइम में उनको कभी ये डेजिग्नेशन मिलेगा नहीं, भले उन लोगों ने जाके प्रूव भी किया, क्या प्रूव किया, ये दोनों कंडीशन, फिर भी they will not be termed under what, पढ़ो कौन कौन है इसमें। सर अगर आपको पब्लिक कंपनी का टैग मिल गया है, आप खुद को कैसे बोलेंगे स्मॉल कंपनी? तुम पहले खुद क्या हो, पब्लिक, उसके आगे करेंगे अभी अभी दो मिनट में होल्डिंग सब्सिडरी, उसके बाद उसके बाद स्पेशल एक्ट वाले कंपनी, एग्जाम्पल हाँ वो भी है, आईसीए भी है, एलआईसी भी है। आईसी जो आपका भी इंस्टीट्यूट है उसके लिए भी एक स्पेशल एक्ट बना है। अगर आप आपका मॉडल भी चेक करोगे, आप अब एक लाइन भी दिखेगा आपको, setup under special act of parliament, ठीक है। इसका मतलब है उसके लिए एक एक्ट बनाया गया है। एलआईसी का भी इंडिया में एक्ट है, एलआईसी का एक्ट बनने के बाद ही एलआईसी कंपनी क्या हो गया, इनकॉर्पोरेट हुआ है। तो इन सभी कंपनीज को स्मॉल कंपनी का टैग मिलेगा नहीं, बिकॉज उनके स्पेसिफिक प्रोविजंस ऑलरेडी है और वो ऑलरेडी बड़े वाले कंपनीज है। एक बार वापस, स्मॉल कंपनी अगर आपको पूछते हैं तो स्मॉल कंपनी से कंपनी आते हैं पब्लिक कंपनी पहला, और and who meets the criteria of what, the paid up share capital should not exceed 4 crore and turnover should not exceed 40 crore. और फिर आप ये लाइन लिखेंगे, जल्दी लिखेंगे, चलो। टू क्लॉज 85, टू क्लॉज 85 क्या लिखेंगे आप सबसे पहले? As per 2 clause 85, a small company is a company who meets the following two conditions, जो आपकी स्क्रीन के सामने लिखा है, who meets the following two conditions. एक लक्षात गया, एंड और से बहुत फर्क पड़ रहा है। अगर वहां पे और होता तो उसका पूरा मीनिंग चेंज होता। क्यों? दोनों में से एक ही फुलफिल करो। एंड आया है अभी, एंड का मतलब कि आपको दोनों भी फुलफिल करना पड़ेगा, दोनों एक साथ। नंबर्स बराबर लिखेंगे प्लीज, नंबर मध्ये हे करू नका। इट इज 4 पेड अप शेअर कॅपिटल। काय राहिलं तुझं? कुठला पॉईंट दिला नाहीस? नाही, इथंच या दोन पॉईंटमध्ये काय दिलं नाहीस।
सर ओपी और स्मॉल कंपनी प्राइवेट कंपनी के अंदर।
आते हैं उसके
हाँ ओपीसी क्या?
ऑफिस और स्मॉल कंपनी प्राइवेट कंपनी के अंदर आते हैं।
हाँ हाँ प्राइवेट, ये सब प्राइवेट कंपनीज है, प्राइवेट ही है। वो ये लिखा, ये, ये लाइन लिखा गया कि these company will not fall under the bracket of small company, ये कभी आएँगे नहीं, ये बाहर है उस डेफिनेशन से। Public holding subsidiary, public holding subsidiary 8, और स्पेशल एक्ट भी लिखो, और स्पेशल एक्ट को साइड में लिखो क्या एग्जाम्पल हो गया सबका। कभी कभार वो आपको कंफ्यूज करने का कोशिश करेंगे। मैं आपको एक, एक या दो दिन के बाद एक क्वेश्चन दिखाता हूँ, एक दो तीन कंसेप्ट होने के बाद। तो वो क्वेश्चन में उन लोगों ने ओपीसी सॉरी स्मॉल कंपनी के बारे में था, जब आपको आइडेंटिफाई करना था कि ये स्मॉल कंपनी है क्या नहीं है एंड ऑल दैट स्टफ, और उसमें उन लोगों ने स्टार्टिंग में लिखा था कि वो कंपनी सब्सिडरी कंपनी है। स्टार्ट कैसे किया उन लोगों ने, सब्सिडरी कंपनी, और फिर आगे लिमिट दिए थे 4 के नीचे और 4 नीचे। तो सब बच्चों ने क्या किया, वो उस पर ही फोकस करेंगे, किस पे, नंबर्स पे। नंबर्स तो ठीक है, पहले आपको ये कंफर्म करना है कि वो ये लिस्ट में आ रहा है क्या, कौन से लिस्ट में है। अगर ये लिस्ट में आ रहा है तो खत्म ना, तो क्यों देखने का टर्नओवर और पेड अप शेयर कैपिटल, वो पहले से बाहर निकला है स्मॉल कंपनी के डेफिनेशन में से। चलो हो गया आपका, एवरीबॉडी डन, लक्ष्य दे। अभी लिखेंगे नेक्स्ट सेक्शन 8 कंपनी, अभी लिखेंगे नेक्स्ट सेक्शन 8 कंपनी, अभी लिखेंगे section 8 company, non for profit company, non for profit company म्हणजे चैरिटेबल ट्रस्ट, म्हणजे चैरिटेबल ट्रस्ट, Online people please write down ना एवरीथिंग। ये हो गया आपका। अभी प्लीज अंडरस्टैंड दिस, ये एक ही कंपनी ऐसा है जो पूरे, पूरे कंपनी एक्ट 470 सेक्शन का एक्सेप्शन है। Why? A company is formed for profit only. और ये एक ही ऐसा कंपनी जो किसके लिए कर रहे हैं? नॉन फॉर प्रॉफिट। भले वो नॉन फॉर प्रॉफिट के लिए है, पर फिर भी वो कंपनी ही है, उसको ये पूरे जितने भी कंप्लायंस है वो फॉलो करने ही पड़ेंगे। मुझे आप बताएँगे ऐसा नॉन फॉर प्रॉफिट जो आपको पता है, ऐसा कोई भी नाम बताओ। ऐसा रोटरी क्लब है, very good, Rotary Club non for profit है। और कोई बात नहीं, उसने रोटरी बोला। रेसिडेंसी क्लब करके है, डेक्कन जिमखाना है, और बताओ। टेम्पल्स है, टेम्पल्स है। हम्म, एक मिनट, हाँ।
रोलेक्स कंपनी में नॉन फॉर प्रॉफिट है, वही चेक कर रहा था मैं, लक्ष्य दिया प्लीज दो मिनट। कमिंग टू सेक्शन 8, तो फिर इसका भी बेसिक देखते क्या। सबसे पहले अगर आपको सेक्शन 8 निकालना है तो सबसे पहले आपको क्या चाहिए, वो भी किससे, सरकार, स्टेट गवर्नमेंट में नहीं, आरओसी भी नहीं, सेंट्रल, अ, सीजी। आपका जो ऑब्जेक्ट है वो ये चाहिए, ये लाइन मार रहा हूं मैं यहाँ पे, ये सब कुछ आपके किसमें आने चाहिए, ऑब्जेक्ट में। एक तो आपके कॉलेज के सबसे पहले कॉमर्स आर्ट्स साइंस, उसके बाद sports, education, research, social welfare, religion, charity, आपको एनवायरनमेंट प्रोटेक्ट करना है और एनी अदर सच ऑब्जेक्ट इसके रिलेटेड कुछ अगर कुछ करना है नॉन फॉर प्रॉफिट के लिए तो ये है। हाँ, पर अभी इसने एग्जाम्पल क्या दिया था, रोटरी क्लब दिया, रेसिडेंसी क्लब है, सो ये तो भयानक फीस चार्ज करते हैं मेंबरशिप का, पाँच पाँच लाख छः छः लाख ईयरली, प्रॉफिट तो कमा रहे हैं लोग। अगर नॉन फॉर प्रॉफिट है उसका मतलब फ्री में रहना चाहिए सब कुछ, तो फिर कैसा है।
प्रॉफिट वापस इन्वेस्ट कर देते हैं।
हाँ, एक चीज़ है, नॉन फॉर प्रॉफिट का मतलब ये नहीं है कि आपसे पैसा नहीं लिया जाएगा, आपका आपसे पैसा लिया जाएगा, बट ये नहीं होता उसमें, वो बांटते नहीं है कुछ। ये नॉर्मल कंपनीज क्या करते हैं, जो पैसा कमाते हैं वो आपको बांटते हैं, आपको डिविडेंड दिया था ना, खाओ ना को डिविडेंड क्या होता है, वो बांटते हैं। सेक्शन 8 कंपनी क्या करते हैं, डिविडेंड बांटते नहीं है, उसके ऊपर प्रोहिबिशन लगाया उन लोगों ने, and that is why it is called as non for profit. एक बार परत सांगते, बहुत जन के दिमाग में ऐसा होता है कि नॉन फॉर प्रॉफिट का मतलब क्या है कि नहीं कुछ पैसा लिया ही नहीं जाता, इट इज ऑल फ्री। नहीं, फ्री कुछ नहीं है, आपसे पैसा लिया जाएगा बट वो उनके ही मेंबर्स के लिए खर्चा किया जाएगा, not for the outside people. Normal company क्या करती है, डिविडेंड पे करती है, रिटर्न देती है, यहाँ पे ऐसा होता नहीं है। तो सेक्शन 8 कंपनी में डिविडेंड के ऊपर क्या लगा के रखा है, प्रोहिबिशन। ये सबसे मेजर पॉइंट है। और एक पॉइंट सुनो, आपका ये ऑब्जेक्ट होना चाहिए। सेकेंड, आपका जो भी अप्लाई है वो आप क्या कर रहे हैं, आपके ही ऑब्जेक्ट प्रमोट करने के लिए लगा रहे हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके स्क्रीन के सामने क्या, prohibition of payment of dividend. अच्छा, सेक्शन 8 कंपनी उसके एंड में क्या लगाएगा, वो लगा सकता है पीवीटी, एलटीडी, नहीं सर कुछ नहीं कर सकता। हाँ, उसको कुछ तो लगाना पड़ेगा ना, so that it differentiates from the other company. Trust लगाओ, एनजीओ लगाओ, क्लब लगाओ, ठीक है। क्लब मतलब वो ढिच्चक वाला क्लब नहीं, नॉर्मल क्लब, ठीक है। बहुत क्लब होते हैं बाहर जो सोशल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व होते हैं। अभी कैंप में, अभी जो आर्मी कैंटोनमेंट है वहां पे लेडीज क्लब भी है, तो जो भी आर्मीज के ये है वाइफ्स है, they also go there for leisurely time, that is also there. इसका अर्थ क्या है कि नहीं सर, क्लब का मतलब सोसाइटी के लिए, ठीक है। हाँ, that is what I wanted to tell you. अच्छा, और एक बात सुनो, <clears throat> अगर आपने कुछ गड़बड़ किया, आपको लाइसेंस तो दिया, पर आपने लाइसेंस में क्या कर दिया, धंधा शुरू कर दिया। कैसा? Black money to white money, ये शुरू कर दिया आपने। बहुत जब बहुत लोग करते हैं किसमें, ये ट्रस्ट में, या हम कन्वर्ट करके देते हैं आपको पैसा। अगर ऐसा कुछ किया तुमने, अगर तुमने सेक्शन 8 जिसके लिए तुमने लाइसेंस लिया है वही तुमने क्या किया, कॉन्ट्रावीन किया, तो आपका लाइसेंस क्या किया जाएगा, एक वर्ड आएगा, क्या किया जाएगा, रिवोक किया जाएगा। सुनो मेरी बात, सरकार के पास 2-3 ऑप्शन है। सबसे पहले आपका लाइसेंस क्या करेंगे, आपको घर पे भेजेंगे कि भाई बस अभी। और थर्ड और एक है क्या, अमलगमेट करेंगे एक ऐसे कंपनी के साथ, एक कुठे गलत है, क्या लिखा है आपको, अमलगमेट का मतलब क्या है, जोड़ देंगे दूसरे कंपनी के साथ जिसका सिमिलर ऑब्जेक्ट है। एक बार वापस बोल रहा हूं मैं, तीन चीजें हैं उनके पास, अगर आपने कॉन्ट्राविन किया तो एक खत्म, मतलब रिवोक कर देंगे licence. Second wind up, wind up मतलब क्या, बंद कर देंगे। दोनों में फर्क क्या है, इसमें कुठे गलत है, रिवोकेशन और इसमें फर्क क्या है,
लाइसेंस खत्म हो जाएगा।
तो इसमें फर्क क्या है,
पूर्ण बंद एन एन पी ए बंद
हाँ ऐसा हो सकता है उसका दूसरा भी कुछ काम है और भी वो धंधा कर रहा है वहां पे, तो आपका एक स्पेसिफिक लाइसेंस क्या किया जा रहा है, रिवोक, जो भी आपने कॉन्ट्राविन की है। तो वाइंड अप का मतलब क्या है, टोटल बंद। और तीसरा आपके ऑप्शन क्या है उनके पास, सरकार के पास, मतलब आपको बंद नहीं करेंगे, आपने रिक्वेस्ट किया है यार इतना सब कुछ किया ठीक है ना, गलती हो गया है तो ठीक है, कोई बात नहीं, अमलगमेट करेंगे एक दूसरे कंपनी के साथ जिसका क्या ऑब्जेक्ट है, सिमिलर। आपको इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाएगा, थर्ड वाले के ऊपर।
डाउट है।
हाँ
तो अमलगमेशन और मर्जर में डिफरेंस क्या रहेगा?
दोनों एक ही है, हाँ सेम ही है। आपको मर्ज किया जाएगा दूसरे कंपनी के साथ जिसका कौन सा ऑब्जेक्ट है, सिमिलर। ध्यान दो अभी थोड़ा फर्क।
दो मिनट, क्वेश्चन दिखाने का है। दिख रहा है आपको क्वेश्चन बाय एनी चांस? ये वाला नहीं, ये वाला। इजी क्वेश्चन है, जो अभी मैंने पढ़ा वही है, मतलब जो अभी कंसेप्ट सिखाया। आपसे एक्सपेक्टेड है कि आप ये आंसर दे पाओगे मुझे। पढ़ू question. Mister X in association with his relative formed a company to promote education for the children of poor section. A license was issued by the central government allowing the said company, क्योंकि बहुत भला काम कर रहा था वो, अंडर सेक्शन 8. गवर्नमेंट एड्स मतलब मदद करता है, and a lot of funds were contributed by public for the fulfillment of the benevolent object. इतना उसका मकसद इतना अच्छा था कि यार ठीक है भाई, लोग भी पैसे डालने लगे उसमें। However, on the complaint against the company, the CG came to know about the manipulation of funds. भाई सब पैसों का ये हवा कर रहा था वो, एंड ऑर्डर भेज दिया सीजी ने to revoke the license of the company. तो अभी उस कंपनी ने रिक्वेस्ट किया रहेगा मिस्टर एक्स ने कि यार बंद मत कर यार। तो further directed for the amalgamation with another company registered under section with the objective to save girl child. Examine the legal position as to the order passed by central government in the given situation in the light of COMPANIES ACT 13. सरकार ने तीसरा ऑप्शन चूज किया, तो आपको यही पूछा गया कि ये बराबर किया है क्या, कर सकता है क्या अमलगमेशन, अमलगमेट कर सकता है क्या बेसिकली। तीन ऑप्शन है उनके पास, सरकार के पास। सबसे पहला क्या है, रिवोक, सेकेंड वाइंड अप, और तीसरा क्या है, अमलगमेट। तो आप आंसर कैसे लिखेंगे, मतलब क्या लिखेंगे? सबका आंसर रॉन्ग है, सबका सबका रॉन्ग है। मैं आपको और दो मिनट देता हूँ, इतना इजी रहता है, मैं क्वेश्चन ही खोलता नहीं है, मैं ढूंढता ही नहीं क्वेश्चन। इतना आराम से पढ़ेंगे क्या लिखा है उसमें। हाँ भाई साहब, तुमने सिर्फ अमलगमेशन देखा, दोनों का ऑब्जेक्ट अलग अलग है। वहां पे घुमाया तुमको, पहला ऑब्जेक्ट क्या था उसका, पुअर सेक्शन है, चिल्ड्रन। हो। यहाँ पे क्या लिखा है, टू प्रमोट सेव क्या, गर्ल चाइल्ड। तुमने सिर्फ वो किस पे देखा, अमलगमेट। हो गया रॉन्ग आंसर, जीरो मार्क्स मिलेंगे। तो अभी इसमें हाइट क्या होगा पता है क्या, वो जो पहला कंपनी है ना, लीगल जो ऑर्डर पास किया है सरकार ने, वो गलत है। तो आप क्या कर सकते हो, अपील कर सकते हो कि सरकार तुझे अमलगमेशन का पावर है, बट सिमिलर ऑब्जेक्ट का है, एक ऐसी कंपनी ढूंढ जिसका ऑब्जेक्ट क्या है, वही ऑब्जेक्ट है, कौन सा, वो promote education for children of poor section. तूने किसके साथ जोड़ दिया मुझे, सेव गर्ल चाइल्ड, और ये चलेगा नहीं। ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में आएंगे, लक्ष्य दिया। और एक बात सुनो, उस दिन ये आप, आप जो भी लिख रहा हूँ ना अभी, वो आप आपकी बुक के पहले पेज पे लिखो, ठीक है? दो मिनट लक्ष्य दिया, ध्यान तो दो, क्या करना है वो तो सुनो।
<clears throat> हाँ, pay attention. Whenever you will write an answer in your CMA intermediate या CMA final, तो लॉ का आप जब राइटिंग करोगे ना, उसका एक टेक्निक है भाई, कुछ भी लिखने का नहीं वहाँ पे जो मुझे आ रहा है मैं पैराग्राफ में लिख के आया, नहीं, एग्जामिनर खुश होना चाहिए आपके आंसर से, आपका आंसर नीट एंड टाइडी होना चाहिए। इसने कैसा लिखा देखो अभी, वो कैसे भी लिखता था वो, अच्छा नहीं बोल रहा मैं। तो सबसे पहले आपका क्या आता है भाई साहब, आपका जो ओपनिंग लाइन आप लिखोगे ना, पहला पॉइंटर, वो क्या होना चाहिए, लीगल प्रोविजन। सर क्या क्या डाल सकते हैं इसमें, आप इसमें सेक्शन कोट कर सकते हो, आप इसमें केस लॉ कोट सकते हो। सर हमको दोनों में पता नहीं है, एग्जाम के 3 घंटे में हमको खुद को ही समझ में नहीं आता क्या लिखना है वहाँ पे, तो सेक्शन विक्शन क्या याद आएगा। तो आपको एक तो चीज़ याद आ सकता है, वो है आपका एक्ट, कौन से एक्ट में से क्वेश्चन गिरा है वो तो समझ सकते हैं ना भाई, बाकी सब कुछ छोड़ो एक बाजू में, सेक्शन याद हो तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आया थोड़ा फर्क लग रहा है तो छोड़ दो, मत लिखो, एटलीस्ट ये तो लिख सकते हो एज पर COMPANIES ACT 113। तो स्टार्टिंग आपको जो ओपनिंग लाइन है वो यही होना चाहिए, हाँ लीगल। फॉर एग्जाम्पल अभी आपने इतना किया, कॉर्पोरेट व्हील किया, जो भी रहेगा, तो वो एक थोड़ा फर्क कंसेप्ट लिखा ना स्टार्टिंग में, तो वो भी वो खुश हो जाएगा, उसको ये समझ में आएगा कि उसको तुमको तूने पढ़ा है वो। सेकेंड क्या रहेगा, फैक्ट्स। फैक्ट्स का मतलब क्या है, सुनो, जो भी क्वेश्चन में लिखा रहेगा एक्स वाई जेड, जो भी नाम रहेगा, जो भी नाम रहेगा क्वेश्चन में, वो सब कुछ कहाँ पे आएगा, फैक्ट्स में। पहले लाइंस में, एक दो लाइन में जब आप लीगल प्रोविजन लिखोगे वहाँ पे गलती से भी क्या मत लिखो जो भी क्वेश्चन में लिखा है, mister X was there, mister Y was there. अभी के वाले क्वेश्चन में मुझे एक बताओ, थोड़े किधर थे? हाँ, ये वाले में मिस्टर एक्स है, ये कहानी बताए ना, ये पूरा कहानी कहाँ पे आएगा, फैक्ट्स इज नथिंग बट थोड़ा फार एक्सट्रैक्ट ऑफ द क्वेश्चन, खुद दिमाग लगाने का नहीं, जो लिखा है पूरा कॉपी पेस्ट नहीं करने का, थोड़ा बहुत कहानी बताने का फैक्ट्स में क्या हुआ है। बट ये मिस्टर एक्स, ये जो भी ये गर्ल ऑब्जेक्ट, ये ऊपर नहीं आना चाहिए, कहाँ पे, लीगल प्रोविजन में, जो भी हो फैक्ट्स में आएगा, ठीक है। और लास्ट में आपका क्या रहेगा, कीप इट वेरी सिंपल, इसमें आप दो तीन और भी ऐड कर सकते हो, पर कुछ गरज नहीं है। इतना भी आपका आंसर डिवाइड हुआ तीनों में तो। और एक बात, एज ए एग्जामिनर अगर मेरे पास आता है चेक करने को आपका पेपर, तो सबसे पहले मैं क्या करेगा बताएगा, मैं पहले कंक्लूजन ही चेक करूंगा, मैं ऊपर देखूंगा भी नहीं। अभी एग्जांपल मुझे एक बताओ, ये वाले क्वेश्चन में, ये वाले क्वेश्चन में आपका कंक्लूजन, अच्छा क्या क्वेश्चन पूछा है लास्ट में? Examine the legal position as to the order pass by the CG. तुम भले क्वेश्चन पढ़ने के बाद तुमको समझ में आएगा, बट लॉ में लास्ट फुल स्टॉप तक पढ़ो, वो लास्ट फुल स्टॉप में ट्विस्ट करेंगे सब कुछ। अभी इन लोगों ने ऑर्डर के बारे में पूछा है, तो आपका कंक्लूजन क्या है? The order pass by central government is invalid. क्या इनवैलिड है वो आपको पता है। तो आपका ये लाइन कहां पे आना चाहिए बताओ? कंक्लूजन। मैं पहले आंसर में वही देखूंगा कि इसने क्या लिखा है, इनवैलिड। हाँ, अगर इनवैलिड लिखा है तो ही मैं टाइम इन्वेस्ट करूंगा और चेक करने में। अगर तुम्हें लास्ट लाइन में क्या लिखा है वैलिड, तो क्यों पढ़ू मैं ऊपर? अगर वैलिड लिखा है इसका मतलब कि आपका पूरा इंटरप्रिटेशन रॉन्ग है ऊपर से नीचे। I will not waste time only to read what, वो सीधा जीरो दे देगा वहां पे। सो म्हणून कंक्लूजन ऐसे करो कि उसको दिख रहा है फटाक से, हाँ बाबा ये बराबर है। कभी कभी ऐसा अगर लक है आपका तो वो कंक्लूजन में आपको क्या देगा, मार्क्स दे देगा सीधा। अगर कंक्लूजन लिखा है इसका मतलब आपने दिमाग लगाया है ना ऊपर से, तो वो आपको वहां पे क्या कर देगा, मार्क्स अलॉट कर देगा। बट मेन थिंग ये है आपका कंक्लूजन लॉ में। समझ में आ रहा है? हाँ, दो प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, एक डायरेक्ट क्वेश्चन और एक क्या आएगा। अभी डायरेक्ट क्वेश्चन का मतलब क्या है, what do you mean by small company. अभी इसमें क्या है सर, जो है वही लिखना पड़ेगा मुझे, इसमें थोड़ी मैं ऐसे करूंगा लीगल प्रोविजन फैक्ट्स। ये तभी आएगा जब उसमें एक्स वाई मतलब केस लॉ बेस्ड है, थोड़ा फर्क नाम डाला है उन लोगों ने, कुछ कहानी बनाया है, तब ये सब कुछ आएगा। डायरेक्ट क्वेश्चन में ऐसा कुछ भी आएगा नहीं। बहुत जन का ऐसा भी हैबिट होता है, वो ये तीन पैराग्राफ डिवाइड करके दिखाएंगे उनको क्या ये लीगल प्रोविजन है, ये फैक्ट्स है, लिखेंगे F A C T S और लास्ट में क्या लिखेंगे कंक्लूजन। आप वैसा भी कर सकते हो, नहीं तो सीधा क्या करो, तीन पैराग्राफ बनाओ, उसको खुद को ही समझ में आएगा ये तीनों तुमने क्या लिखा है। बट मेन पॉइंट आपका क्या है, बस वो कंक्लूजन ये डालो आपके कहाँ पे, तो पहले पेज पे ना डायरेक्ट क्वेश्चन पॉइंट में लिखेंगे तुम, डायरेक्ट क्वेश्चन सीधा पॉइंट्स में आएगा। Please explain the essential elements of OPC company. अभी जो तुमने पॉइंट लिखे वही तुम छापोगे वहां पे ओपीसी में, और ये नॉर्मल में ये तो तुझं आन्सर बरोबर आहे।
जब तो भी हम फैक्ट हम कंक्लूजन में टाइम
ऐसा नहीं
सर प्राइमरी मार्क्स
मी तर म्हणते उलट, ते पहिले दोन जाऊ दे, पहिले काय लिहि, टाइम नहीं मिल रहा है, पहले कंक्लूजन लिखो, कंक्लूजन इंपॉर्टेंट है रे। फैक्ट्स तो क्या है, copy paste of the question है। लीगल प्रोविजन आपको लिखना पड़ेगा क्योंकि उसमें दिमाग लगाना पड़ेगा आपको, और कंक्लूजन में दिमाग लगाना पड़ेगा। फैक्ट्स तो कॉपी पेस्ट कर देना क्वेश्चन का आपका, उसमें क्या है इतना बड़ा।
अभी कैसे, अभी जुलाई चालू है, सुनो मेरी बात, जुलाई अगस्त ये दो महीने में तुम्हारा एक अच्छा खासा बेस बन जाएगा। जुलाई महीना को दहा अगस्त पर्यंत मेरे हिसाब से ये खत्म होना चाहिए क्या, कंपनी एक्ट, मोटा मोटा पच्चीस दिन। अभी क्या तारीख क्या है आज, अठारह, पंद्रह अगस्त तक खत्म होना चाहिए क्या, एक महीना ले रहा हूँ मैं उसके लिए, ठीक है। तो उतना टाइम इन्वेस्ट करना ही मुझे किसमें, कंपनी एक्ट में। समझ में आ रहा है आपको? उसके बाद वो आगे के बहुत ठीक है, that is all okay, but main यही है, ये अगर हाथ में आ गया ना कंपनी एक्ट आपको। और मैं आपको और एक बोलता हूँ, जो कंपनी एक्ट का एंड एंड पार्ट है ना, आपको अभी बोलता हूँ मैं, डायरेक्टर्स, मीटिंग्स, कोरम, प्रॉक्सी, ये ही भर भर के पूछते हैं लोग। इतना क्वेश्चन पूछेंगे ना वो मीटिंग्स है इसके, और वो सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट है, सबसे इंटरेस्टिंग। और वहाँ तक पहुँचने के लिए टाइम है बहुत, स्टेप बाय स्टेप जाना है। अभी भी अपन स्टार्टिंग में ही है। और एक बात बोलता हूँ जो कल मिस आउट हो गया था मेरे से, और वो ये था कि अपन ने सेक्शन डायरेक्टली टू से ही शुरू किया। सेक्शन टू क्लॉज ट्वेंटी लिखा ना अपन ने कल, फिर टू क्लॉज, uh, सिक्सटी टू लिखा, सिक्सटी एट लिखा, बट किसी ने मुझे यही पूछा नहीं क्या वन क्या है, वन पूछो, तुमको जितना क्वेश्चन आता है पूछो। घर पे आके अगर बाद में, अगर जब तक तुम इंटरेस्ट डेवलप नहीं करोगे तब तक मजा नहीं आएगा। अगर मैं ही कुछ बोल रहा हूँ, आप हाँ लिख रहे हैं, बोल रहे हैं, छाप रहा हूँ मैं, नहीं, तुम्ही स्वतः विचारा मला, ठीक है। तो सेक्शन वन हमेशा दो सेक्शन पेटेंट होते हैं सभी एक्ट में, सिर्फ कंपनी का बात नहीं कर रहा मैं। Section one will be applicability of the act, कि ये एक्ट अप्लाई किसको होता है, और सेक्शन टू हमेशा क्या रहेगा, डेफिनेशन रहेगा। कंपनी एक्ट एक ऐसा एक्ट है जिसमें सेक्शन टू जो अपन कर रहे हैं डेफिनेशन कर रहे हैं, उसमें नाइन्टी थ्री क्लॉजेज है। कितने? नाइन्टी थ्री। ये सब क्लॉज, ये अपन क्लॉज कर रहे हैं ना, सिक्सटी एट, सेवेंटी वन जो भी रहेगा। Section one is applicability of the act, कि एक्ट अप्लाई किसको होता है। तो एक लाइन बोलता हूँ, ध्यान देंगे please. This act applies to whole of India including the state of Jammu and Kashmir. Why did I say including? Sir ठीक है, जम्मू कश्मीर अपना ही है ना, तो उसमें बोलने का क्या जरूरत है। पहले ऐसे नहीं था, कुछ साल पहले क्या हो रहा था, including the state of, including India, excluding the state of what, Jammu Kashmir, ऐसा आता था। But after what, after what event, कौन सा आर्टिकल तीन सौ सत्तर जब स्क्रैप हुआ, then now we are including what, it applies to the whole of India. ये एक बात सुनो, सुनो, खत्म नहीं हुआ अभी तक। सेक्शन वन, <clears throat> अच्छा, तुमचं मॉडेल म्हणजे खतरनाक है, ध्यान देंगे। Section 1 applies to all the, अभी सिर्फ ध्यान दो मैं जो बोल रहा हूँ। Section 1 applies to all the companies incorporated in India, ठीक है। बट आगे एक बात समझो जो बोल रहा हूँ, इंश्योरेंस, बैंकिंग, इलेक्ट्रिसिटी, ये तीन कंपनीज ऐसे हैं जिनको कंपनी एक्ट एप्लीकेबल है। तो आपने ये तीन ही कंपनी क्यों निकाले? बिकॉज इन तीनों कंपनीज का खुद का भी एक्ट है। प्रॉब्लम ऐसा है, अगर इंश्योरेंस कंपनी है, आपको, आप मुझे एक बताएंगे इंश्योरेंस कंपनी का रेगुलेटर कौन है इंडिया में? रेगुलेटर तो वो है I R D A, it is called as insurance regulatory development authority. Bank का भी खुद का है और इलेक्ट्रिसिटी का भी खुद का है, ठीक है, तीनों के खुद के एक्ट्स है। तो प्रॉब्लम ऐसा हो रहा है, अगर आपका क्लाइंट का इंश्योरेंस का कंपनी है, वो क्या बोल रहा है, अरे सर मेरा खुद का भी एक्ट है ना इंश्योरेंस का, तो मैं इंश्योरेंस एक्ट फॉलो करूँ या कंपनी एक्ट फॉलो करूँ? तो आपका आंसर ये रहेगा कि आपको कंपनी एक्ट ही फॉलो करना है। बट जहां पे प्रोविजंस इनकंसिस्टेंट हो रहे हैं, जहां पे क्या हो रहे हैं, अभी मुझे एक बताओ, कंपनी का अपन जब सीखेंगे, अभी सीख रहे हैं अपन, तो उसमें सिर्फ इंश्योरेंस कंपनी के बारे में लिखा रहेगा क्या रे? नहीं, बट इंश्योरेंस एक्ट में सबसे डीप में क्या रहेगा सर? इंश्योरेंस के बारे में रहेगा। तो जहां पे प्रोविजंस क्रैश हो रहे हैं किसके साथ? कंपनी एक्ट के साथ, तो वहां पे आपको उनका ही एक्ट रेफर करना पड़ेगा। कौन सा? जो स्पेसिफिक है। एक बार वापस बोल रहा हूं, इंश्योरेंस सॉरी कंपनी, मैं सेक्शन 1 का बात कर रहा हूँ, ये it is applicable to whole of India including state of Jammu and Kashmir. It also applies to insurance company, banking, electricity, but where the provisions are inconsistent then their individual acts will apply. इसके बाद सर ये होने के बाद और किसको अप्लाई करता है ये? स्पेशल एक्ट वाले जो अपन ने अभी किया था एलआईसी वगैरह, और बताएंगे बॉडी कॉर्पोरेट, किसको? सर कॉर्पोरेट तो वर्ड पता है, बॉडी कॉर्पोरेट क्या है? Body corporate is a wider term than company. Body corporate में फॉरेन कंपनीज भी आता है। कौन सा कंपनी? फॉरेन। ये आप आपकी बुक में लिखेंगे अभी और फिर आप घर जा सकते हो। सेक्शन 1 लिखो, applicability of the act. Section 1 applicability of the act. Section 1 applicability of the act. Act is applicable to whole of India including the state of Jammu and Kashmir. Act is applicable to whole of India including the state of Jammu and Kashmir. Act is applicable to whole of India including the state of Jammu and Kashmir.
Act is applicable to whole of India including Jammu Kashmir. आगे क्या लिखेंगे? It also applies to insurance company, banking company, electricity company. It also applies to, it also applies to क्या लिखेंगे? Insurance company, banking company, electricity company. It also applies to insurance company, banking company, electricity company. और नीचे ब्रैकेट में क्या लिखेंगे आप? Insurance, banking, electricity. और ये तीन कंपनी के बाद ब्रैकेट में क्या लिखेंगे? If the, if the provisions are inconsistent, if the provisions are inconsistent, comma, then their respective acts will follow. Then their respective acts will follow. अगर provisions inconsistent है, clash हो रहे हैं, then their individual या respective act will follow. Respective acts will follow. Respective acts will follow. IBE के बाद नीचे क्या लिखेंगे? और स्पेशल एक्ट को अप्लाई होता है, स्पेशल एक्ट कंपनीज को, एग्जांपल LIC। अपने क्या लिखा है? It also applies to IBE हो गया। उसके बाद नीचे और क्या लिखेंगे? स्पेशल एक्ट कंपनीज। उसके नीचे क्या लिखेंगे? Body corporate. इन सबको सेक्शन 1 एप्लीकेबल है, मतलब section 1 is applicable to all these things. Everybody done? Online people सबका हो गया? देवदत्त झाले काय? सिद्धेश, श्रद्धा, शुभम और कौन है, अश्विनी, सबका हो गया? देखो कंफर्म करेंगे प्लीज एवरीबॉडी। ऑफलाइन या देवदत्त ऑफलाइन यो प्लीज एवरीबॉडी, ऑफलाइनच पाहिजे, ठीक है। We'll stop here. We continue tomorrow.